Ram Setu का trailer तो रिलीज हो चुका है और उसको देखने के बाद मेरे जो इमोशन है, मेरी जो फीलिंग है वो ये है कि यार ये एक बहुत ही फेयरली AVERAGE movie होने वाली है। बिलीव नहीं करते तो सुनो मेरी बात। तो जैसा कि आप इस trailer में देख सकते हो, ये जो movie है ये Ram Setu के ऊपर होने वाली है। उसको ढूंढना है और उसको डिस्ट्रॉय करना है। तो गवर्नमेंट Ram Setu को डिस्ट्रॉय करने के लिए एक archeologist को अपॉइंट करती है जिसको Akshay Kumar ने प्ले किया है। तो ऑब्वियसली वो जो archeologist है वो एक एथीस्ट होने वाला है, यानी कि वो भगवान में नहीं मानता। तो जब वो archeologist Ram Setu को डिस्ट्रॉय करने के मिशन पर जाता है तो डेफिनेटली उसको कुछ ऐसी चीजें पता चलेंगी जिससे उसका Ram Setu के अंदर और भी ज्यादा बिलीफ बढ़ने वाला है। अब ये वाली स्टोरी हम पता नहीं कितनी Movies में देख चुके हैं, इंडियाना जोन्स, जुमानजी और अभी रिसेंटली कार्तिकेया 2। ये सभी action adventure thriller mystery movies होती हैं। तो इस movie में मेरे लिए बहुत ज़्यादा कुछ नया मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा और I think कि मैं ये इस movie के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड भी नहीं हूँ। ये इस movie में Ram Setu के टॉपिक को उतना ज़्यादा टच नहीं करेंगे, उतना ज़्यादा डीप में नहीं जाने वाले हैं। हमें इसमें कुछ भी ऐसा मुझे लगता है नहीं पता चलेगा और उसको कैसे ढूंढा गया, कैसे उसके ऊपर रिसर्च चल रही है। हो सकता है movie में ये सब कुछ हो, लेकिन जैसा कि बॉलीवुड का ट्रैक रिकॉर्ड है और जैसा कि इसके trailer को देखकर लग रहा है, तो भाई बॉलीवुड एक परफेक्ट बॉलीवुड movie बनाने के चक्कर में बहुत बार उस ट्रैक से अलग हो जाता है। ये हमने बहुत बार देखा है। एंड movie के अंदर एक छोटा सा लव एंगल भी दिखाया गया है और मुझे नहीं लगता कि ये इस movie में बहुत ज्यादा मेजर रोल प्ले करेगा, बट अगर ये इस movie में कुछ भी थोड़ा बहुत भी मेजर रोल प्ले करता है तो ये इस movie की ऑथेंटिसिटी को बहुत ज़्यादा कम कर देगा। और आजकल के टाइम में बहुत सारे बॉलीवुड के डायरेक्टर्स, बहुत सारे एक्टर्स सिर्फ इस हिंदुइज्म की वेव को राइड करना चाह रहे हैं, which is not good at all. इस समय लोगों का सेंटिमेंट यही है कि अगर आप हिंदुइज्म से रिलेटेड Movies बनाते हो तो बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल होने वाले हो। ओवरऑल अगर मैं बात करूं तो इस trailer को देखकर मुझे एक डिसेंट सी वाइब आई है। सही बताऊं तो भाई मैं उतना ज़्यादा एक्साइटेड नहीं हुआ इस trailer को देखने के बाद। मेरे अंदर वो फीलिंग क्यों नहीं आ रही मुझे नहीं पता, बट इस trailer को देखने के बाद मैं उतना ज़्यादा एक्साइटेड जितना मुझे होना चाहिए था Ram Setu के बारे में जानने के लिए, मैं उतना एक्साइटेड नहीं हो पा रहा। Because अगर आप इसके वीएफएक्स की भी बात करोगे तो इसके वीएफएक्स कुछ खास नहीं लग रहे। मोस्ट इंपॉर्टेंटली वो जो लास्ट वाला सीन है जब Akshay Kumar पानी पर से चलकर आ रहा है, वो डेफिनेटली विजिबल है कि उनके पैरों के नीचे कुछ है। वो इंटेंशनली भी हो सकता है कि वो इंटेंशनली दिखाना चाहते हो कि वो Ram Setu के ऊपर चलकर आ रहा है, पत्थर लेकर आ रहा है, बट वो वीएफएक्स भी कोई खास नहीं लगता है। और adipurush के teaser में वीएफएक्स देखने के बाद तो भाई एक ऐसा स्टैंडर्ड सेट होने वाला है, I don't know भाई वो कित स्टैंडर्ड कितना लो हो सकता है। तो let's just hope कि ये movie थोड़ी अच्छी हो, एंटरटेनिंग movie हो, बस मैं इससे इतना ही एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। So that's it for the video. अगर आपको और ऐसे वीडियोस देखनी है तो आप मेरी इस वाली वीडियो पर क्लिक कर सकते हैं। Thank you for watching, bye bye.